डॉक्टर सुभाष चंद, श्री गोविंद सिंह गुर्जर राजकीय महाविद्यालय नसीराबाद के ई कंटेंट लेक्चर में आपका स्वागत करता हूँ। आज हम बात करेंगे यूरोप में अपवाह तंत्र या ड्रेनेज इन यूरोप। जैसा कि हम जानते हैं कि यूरोप महाद्वीप में कई उच्च पर्वत विद्यमान हैं। दूसरा ये है कि जो इस महाद्वीप का अधिकांश भाग है वो पछुआ पवनों के प्रवाह क्षेत्र में पड़ता है। इस कारण से ये पछुआ पवनें पर्वतों से टकराकर इस महाद्वीप के अधिकांश भाग में अच्छी वर्षा करती हैं। और यही कारण है कि जो यूरोप महाद्वीप की नदियाँ हैं उनमें जल की बहुलता रहती है, अर्थात हम कह सकते हैं कि नदियाँ सदाबहार हैं। इनका जो जल है वो सिंचाई के लिए भी उपयोग में लिया जाता है। इन नदियों की एक विशेषता है कि ये नदियाँ पर्वत श्रेणियों को काटने की बजाय उनके समानांतर बहती हैं और अपने बहाव क्षेत्र में बिना अधिक काट छांट किए ये समुद्र में गिर जाती हैं। हालाँकि जो यूरोप महाद्वीप की नदियाँ हैं वो परिवहन की दृष्टि से, नौ परिवहन की दृष्टि से बहुत अधिक महत्वपूर्ण नहीं है। उसके दो कारण हैं। पहला तो ये है कि इन नदियों की लंबाई कम है और दूसरा जो है वो है महाद्वीप का उच्चावच विषम है। तो हम देखते हैं कि राइन और डैन्यूब इन नदियों को छोड़कर या तीसरी वोल्गा नदी, इनको छोड़कर बाकी जो छोटी-छोटी नदियाँ हैं वो नौ परिवहन की दृष्टि से बहुत अच्छी नहीं हैं। अपवाह तंत्र की दृष्टि से हम यूरोप की नदियों को तीन वर्गों में बांट सकते हैं। पहला है उत्तरी हिम महासागर तथा अटलांटिक महासागर में गिरने वाली नदियाँ। दूसरा भूमध्य सागर में गिरने वाली नदियाँ। तीसरा काला सागर, कैस्पियन सागर आदि आंतरिक सागरों में गिरने वाली नदियाँ। तो सबसे पहले बात करते हैं उत्तरी हिम सागर और अटलांटिक महासागर में गिरने वाली नदियाँ। इनमें स्पेन की डोरो, टेगस, गवाडियाना, ग्वाडीविक्कर ये अटलांटिक महासागर में गिरती हैं। फ्रांस की सीन जो इंग्लिश चैनल में, लायर और गैरोन नदी बिस्की की खाड़ी में गिरती हैं। इंग्लैंड की थेम्स, जर्मनी की राइन और एल्ब उत्तरी सागर में गिरती हैं। जर्मनी की ओडट, पोलैंड की विस्चुला बाल्टिक सागर में गिरती हैं।
और उत्तरी डुइना श्वेत सागर में और दक्षिणी डुइना बाल्टिक सागर में गिरती हैं। भूमध्य सागर में गिरने वाली नदियों में स्पेन की एब्रो, फ्रांस की रोन, इटली की पो। इसके अलावा बाल्कन जो प्रायद्वीप है उसकी मोन्ट्रेसा और वारदार नदियाँ, ये भूमध्य सागर के ईजियन सागर में गिरती हैं। जो आंतरिक सागरों में काला सागर, कैस्पियन सागर आदि आंतरिक सागरों में गिरने वाली नदियाँ हैं, उनमें डैन्यूब, रूस की डॉन, नीपर और निस्टर, ये नदियाँ काला सागर में, यूराल और वोल्गा नदियाँ ये कैस्पियन सागर में गिरती हैं। तो अब हम अलग अलग नदियों की बात करेंगे कि जो महत्वपूर्ण नदियाँ हैं वो ख़ास तौर पर यूरोप की तीन नदियाँ हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं, डैन्यूब, राइन और वोल्गा। तो सबसे पहले बात करते हैं डैन्यूब नदी की। जो डैन्यूब नदी है वो यूरोप की सबसे बड़ी नदी है। यह नदी जर्मनी के जो ब्लैक फॉरेस्ट माउंटेन्स हैं उसके पूर्वी ढालों से निकलती है। यह नदी उत्तर पूर्व की ओर रेगेन्सबर्ग नगर तक बहने के बाद दक्षिण पूर्व की ओर मुड़ जाती है। जर्मनी की सीमा पार कर ऑस्ट्रियन गेट से ऑस्ट्रिया देश में प्रवेश करती है। फिर यह नदी पर्वतीय और पठारी भागों से बहती हुई ऑस्ट्रिया के मैदानी भाग में आ जाती है। और जो ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है वो इसी नदी के तट पर स्थित है। और यही कारण है कि जो ऑस्ट्रिया का मैदान मैदानी भाग है उसको वियना बेसिन भी कहते हैं। आगे यह नदी पूर्व की ओर हंगरी और चेक गणराज्य की सीमा से गुजरती है। यहीं से यह नदी कार्पेथियन की टेकरियों से दक्षिण की ओर मुड़ जाती है और इसी नदी के तट पर जो हंगरी की राजधानी बुडापेस्ट है वो स्थित है। आगे जब यह नदी हंगरी की सीमा पार कर लेती है तो सर्बिया और मोंटेनेग्रो में पहुँचती है। वहाँ की जो द्रावा नदी है वो इसमें आकर मिलती है। इन दोनों नदियों के संगम के पश्चात नदी फिर से पूर्व की ओर मुड़ जाती है। फिर इसके बाद जो सर्बिया की राजधानी है बेलग्रेड, वो भी इसी नदी के तट पर स्थित है। बेलग्रेड के पास इसमें तीसा नदी आकर मिलती है और यहाँ से यह नदी पूर्व की ओर बहती हुई मैदान से पर्वतीय भागों में प्रवेश करती है।
यहाँ नदी की जो घाटी है वो बहुत तंग है और इस ये जो है वो आयरन गेट नामक दर्रे से गुजरकर फिर मैदानी भागों में आ जाती है। यह जो नदी है वो रोमानिया की मैदानी भाग में बेलेशिया कहलाती है। फिर नदी रोमानिया और बल्गेरिया देशों की सीमा बनाती हुई आर्गेसुल नदी के संगम के पश्चात उत्तर पूर्व की ओर मुड़कर रोमानिया जो है उसकी भूमि पर आ जाती है। यहीं से अपनी निचली घाटी में यह काला सागर में गिर जाती है। तो इस तरह हम देखते हैं कि जो डैन्यूब नदी है वो बहुत विविधताओं वाले प्रदेशों से बहकर चली जाती है। तो यही कारण है कि ये युरोप की एक बहुत महत्वपूर्ण नदी है। अब डैन्यूब नदी घाटी के जो देश हैं उन्होंने मिलकर उन्नीस सौ उनचास में डैन्यूब कमीशन बनाया और जो ये नदी है या इसके जो नौकायान का नियंत्रण जो करता है वो डैन्यूब कमीशन करता है और इसका जो कमीशन का मुख्यालय है वो बुडापेस्ट में है। युरोप की जो दूसरी सबसे महत्वपूर्ण नदी है वो है राइन नदी। राइन नदी स्विट्ज़रलैंड और जर्मनी की सीमा पर स्थित कॉन्स्टेंस झील से निकलकर लगभग 1350 किलोमीटर की यात्रा कर उत्तर सागर में गिरती है। इस नदी का महत्व जर्मनी के लिए अधिक है। ये बेसिकली जो नदी है वो औद्योगिक क्षेत्रों से होती हुई जाती है। दूसरा हम देखते हैं कि ये जो नदी है वो नौ परिवहन के दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है और यही कारण है कि इस नदी को आ, क्योंकि ये कोयला क्षेत्र से भी होकर जाती है और इंडस्ट्रियल एरिया से होकर गुजरती है, अर्थात व्यापार के लिए भी ये बहुत इम्पोर्टेंट है, इसलिए इस नदी को यूरोप की रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है। दूसरा जो राइन नदी मार्ग है वो विश्व का सबसे अधिक व्यस्तम आंतरिक जलमार्ग है। इस नदी के तट पर स्ट्रेसबर्ग, मानदीप, मेंज जैसे व्यापारिक नगर भी हैं। इस नदी मार्ग द्वारा स्विट्ज़रलैंड कपास, कोयला आदि आयात करता है और बिजली का सामान और घड़ियाँ आदि निर्यात करता है। तो व्यापारिक मार्ग का कार्य करने के कारण यह युरोप की प्रमुख व्यापारिक नदी है। इस नदी के व्यापार में कोयले का महत्व अधिक होने के कारण इसे कोयला ढोने वाली नदी अर्थात कोल रिवर के नाम से भी जाना जाता है।
अब जो लाइन, मैन, नेकर, ये कुछ नदियाँ हैं जो कि मोसेल, रूर जो इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। युरोप की जो तीसरी महत्वपूर्ण नदी है, हालाँकि दूसरी सबसे लंबी नदी है और डैन्यूब की तरह ये भी आंतरिक सागर अर्थात कैस्पियन सागर में गिरती है, उसका नाम है वोल्गा। जो वोल्गा नदी है वो 3690 किलोमीटर लंबी है और ये नदी वाल्दाई की पहाड़ियों से निकलकर रूस में बहकर कैस्पियन सागर में आकर मिलती है। इस तरह हम देखते हैं कि जो युरोप है वो जल परिवहन की दृष्टि से, सिंचाई के लिए जल की दृष्टि से बहुत भाग्यशाली है और जो यहाँ की नदियाँ हैं वो सदा वहानी हैं। धन्यवाद।